नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम एक आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि दो बिंदु आवेश Q1 बराबर पाँच गुणे दस की घात माइनस छह कूलाम तथा Q2 का मान दिया गया है तीन गुणे दस की घात माइनस छह कूलाम। ये दोनों आवेश क्रमशः एक कॉमा तीन कॉमा दो मीटर तथा तीन कॉमा पांच कॉमा एक मीटर पर स्थित हैं। कूलाम के नियम के सदिश स्वरूप का प्रयोग करते हुए वेक्टर F12 तथा वेक्टर F21 का मान ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि हमारे पास दो आवेश हैं, ये पहला आवेश है और जो पहला आवेश है इसे हम Q1 मान लेते हैं और Q1 का मान दिया गया है पांच गुणे दस की घात माइनस छह कूलाम। ये दूसरा आवेश है और जो दूसरा आवेश है इसे हम Q2 मान लेते हैं और इसका मान दिया गया है तीन गुणे दस की घात माइनस छह कूलाम। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि जो पहला आवेश है वह एक कॉमा तीन कॉमा दो मीटर पर स्थित है। ठीक इसी प्रकार से Q2 आवेश है, इसकी जो स्थिति है वह तीन कॉमा पांच कॉमा एक मीटर पर है। अब यहाँ पर देखिए, इन दोनों आवेशों की हम स्थिति सदिश को ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम मान लेंगे कि जो पहला आवेश है इसकी जो स्थिति सदिश है इसका मान है वेक्टर R1। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर दूसरा आवेश है और इसकी जो स्थिति सदिश है इसका मान हो जाएगा वेक्टर R2। तो यहाँ पर हम वेक्टर R1 और वेक्टर R2 की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर वेक्टर R1 का मान ज्ञात करेंगे। तो इसका मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए यहाँ पर एक्स अक्ष पर, वाई अक्ष पर और जेड अक्ष पर, इन तीनों अक्ष पर दूरियों को दर्शाया गया है। तो यहाँ पर जो इसकी स्थिति सदिश होगी, यानी जो वेक्टर R1 का मान होगा, उसका मान हो जाएगा one minus zero i plus three minus zero j plus two minus zero k. ये हो जाएगी इसकी स्थिति सदिश का मान। अब इसे थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेंगे।
तो यहाँ पर जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा i plus three j plus two k और ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा वेक्टर आर वन का मान, यानी पहले आवेश की स्थिति सदिश। ठीक इसी प्रकार से हम यहाँ पर are to की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर are to का मान हो जाएगा R two is equal to three i plus five j plus k. तो इसी प्रकार से हमने यहाँ पर आर वन और are to की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर हमें आर वन की स्थिति are to के सापेक्ष ज्ञात करनी हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो यहाँ पर हम इसकी स्थिति को भी ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर आर वन की स्थिति को हम are to के सापेक्ष ज्ञात करेंगे। तो जब हम आर वन की स्थिति are to के सापेक्ष ज्ञात करेंगे तो इसका मान क्या होगा? इसका मान हो जाएगा वेक्टर आर वन टू. ठीक इसी प्रकार से अगर हमें are to की स्थिति आर वन के सापेक्ष ज्ञात करनी हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो यहाँ पर हम इसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। तो जब हम are to की स्थिति आर वन के सापेक्ष ज्ञात करेंगे तो इसका मान हो जाएगा वेक्टर आर टू वन. देखिए एक बार फिर से सुन लीजिए, हमने यहाँ पर आर वन की स्थिति are to के सापेक्ष ज्ञात की है और जब हम आर वन की स्थिति are to के सापेक्ष ज्ञात करेंगे तो इसकी स्थिति हो जाएगी वेक्टर आर वन टू. ठीक इसी प्रकार से जब हम are to की स्थिति को आर वन के सापेक्ष ज्ञात करेंगे तो इसकी स्थिति हो जाएगी वेक्टर आर टू वन. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो दोनों आवेश रखे गए हैं, ये दोनों ही आवेश धन आवेश हैं। तो धन आवेश हैं तो इन पर बल आरोपित होगा और बल किस प्रकार का होगा? ये आरोपित होने वाला बल प्रतिकर्षण बल होगा। तो यहाँ पर पहला आवेश है और पहले आवेश पर दूसरे आवेश के द्वारा बल लगाया जाएगा। तो जब पहले आवेश पर दूसरे आवेश के द्वारा बल लगाया जाएगा तो जो बल की दिशा होगी वह कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी, यानी इस ये आवेश इस आवेश को दूर भगाएगा, दूर हटाएगा। तो जो बल की दिशा होगी वह कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी और यहाँ पर जो बल का परिमाण हो जाएगा इसका मान हो जाएगा वेक्टर एफ वन टू। ठीक इसी प्रकार से ये दूसरा आवेश है और इस दूसरे आवेश पर पहले आवेश के द्वारा बल लगाया जाएगा और जब बल लगाया जाएगा तो बल की दिशा कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी, यानी कुछ इस डायरेक्शन में बल लगने लगेगा। तो यहाँ पर जो बल लगेगा इसका मान हो जाएगा वेक्टर एफ टू वन, यानी दूसरे आवेश पर पहले आवेश के द्वारा लगाया गया बल। अब यहाँ पर हम किसी एक की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम वेक्टर एफ वन टू की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, ज्ञात करेंगे। तो चलिए इसे हम कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर वेक्टर एफ वन टू का मान क्या होगा? देखिए यहाँ पर वेक्टर एफ वन टू का मान हो जाएगा one upon four pi epsilon zero Q one into Q two upon R square. अब यहाँ पर सिर्फ बल का परिमाण हमें ज्ञात हुआ है, इसकी दिशा हमें नहीं ज्ञात हो पाई है। तो इसकी दिशा कैसे ज्ञात होगी? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अभी हमने वेक्टर आर वन की स्थिति को वेक्टर आर टू के सापेक्ष ज्ञात किया है और इसका, इसकी स्थिति क्या आई है? इसकी स्थिति आई है वेक्टर आर वन टू। तो यहाँ पर वेक्टर आर वन टू की दिशा क्या होगी, इसे ज्ञात करने के लिए हमारे पास होता है एकांक सदिश यानी यूनिट वेक्टर, और इसका मान होता है यूनिट वेक्टर आर वन टू। तो यहाँ पर अगर हम वेक्टर आर वन टू से गुणा कर दें तो ये हो जाएगी वेक्टर एफ वन टू की दिशा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें one upon four pi epsilon zero की वैल्यू पता है क्योंकि एक नियतांक होता है। इसी प्रकार से Q1 और Q2 का मान दिया गया है, इस प्रश्न में दिया गया है, लेकिन यहाँ पर हमें R और यूनिट वेक्टर आर वन टू की वैल्यू नहीं ज्ञात है, तो इसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम R की वैल्यू, आर स्क्वायर की वैल्यू कैसे ज्ञात करेंगे? तो देखिए यहाँ पर इसे हम थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं और इसका मान हो जाएगा vector F one two is equal to one upon four pi epsilon zero Q one into Q two upon, देखिए यहाँ पर आर स्क्वायर दिया गया है, यानी इन दोनों के बीच की दूरी का परिमाण दिया गया है, इसकी वैल्यू दिया गया है। तो परिमाण को हम कैसे ज्ञात करते हैं? देखिए यहाँ पर इनके बीच की जो दूरी है इसका मान है वेक्टर आर वन टू का परिमाण। इसे हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं और इसका हम वर्ग कर देंगे क्योंकि यहाँ पर वर्ग दिया गया है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर यूनिट वेक्टर आर वन टू दिया गया है। अब यूनिट वेक्टर आर वन टू को हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो देखिए यूनिट वेक्टर आर वन टू को हमें ज्ञात करने के लिए एक फार्मूला होता है, यहाँ पर होता है सदिश बटे सदिश का परिमाण। तो इसी फार्मूले से हम यहाँ पर वेक्टर आर वन टू की वैल्यू को ज्ञात कर लेंगे। अब यहाँ पर यूनिट वेक्टर आर वन टू का सदिश क्या होगा? तो इसकी जो सदिश होगी इसका मान हो जाएगा वेक्टर आर वन टू। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वेक्टर आर वन टू और इसका परिमाण क्या हो जाएगा? तो इसका परिमाण हो जाएगा वेक्टर आर वन टू का परिमाण। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मान हमें कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है one upon four pi epsilon zero, इसे हम ऐसे ही उतार देंगे, क्यू वन इंटू क्यू टू इसे हम ऐसे ही उतार देंगे, और यहाँ पर हर में लिखा हुआ है mod of vector R one two का square into mod of vector R one two, तो इसका मान हो जाएगा mod of vector R one two का होल क्यूब, और यहाँ पर लिखा हुआ है वेक्टर आर वन टू। अब यहाँ पर हम वेक्टर आर वन टू की वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वेक्टर आर वन टू का मान हो जाएगा vector R one two is equal to vector R two minus vector R one. तो इसी फार्मूले से हम वेक्टर आर वन टू का मान ज्ञात कर लेंगे। अब वेक्टर आर टू का मान क्या है? इसका मान है three I plus five J plus K, और यहाँ पर आर वन का मान क्या है? तो आर वन का मान हो जाएगा I minus three J minus two K. देखिए यहाँ पर आर वन माइनस में है, तो यहाँ पर जब हम माइनस लगाएंगे तो सारे टर्म में माइनस हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम वैल्यू को पुट कर देंगे। अब थ्री आई में से आई घटेगा टू आई आ जाएगा, प्लस फाइव जे में से थ्री जे घटेगा, इसका मान भी टू जे हो जाएगा, और के में से जब टू के घटाएँगे तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा माइनस के। तो इस प्रकार से यहाँ से वैल्यू हो जाएगी two i plus two j minus k. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर हमें वेक्टर आर वन टू के परिमाण को ज्ञात करना हो, यानी मॉड को ज्ञात करना हो, तो हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो इसका मान हो जाएगा वेक्टर आर वन टू का mod is equal to under root two square plus two square plus one square. अब यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट नाइन और यहाँ पर नाइन को बाहर निकालेंगे तो इसका मान हो जाएगा तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सभी मान को हम इसी फार्मूले में पुट कर देंगे तो यहाँ से वेक्टर एफ वन टू का मान हमें कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर हम मान को पुट करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है one upon four pi epsilon zero और इसका मान होता है नौ गुणे दस की घात नौ। इसी प्रकार से यहाँ पर Q1 लिखा हुआ है और Q1 का मान है पांच गुणे दस की घात माइनस छः। ठीक इसी प्रकार से Q2 का मान हो जाएगा Q2 is equal to तीन गुणे दस की घात माइनस छः। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वेक्टर आर वन टू का परिमाण का क्यूब लिखा हुआ है और इसका मान हमें तीन प्राप्त हुआ है, तो यहाँ पर हम तीन का क्यूब लिख देंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे वेक्टर आर वन टू की वैल्यू। और वेक्टर आर वन टू का मान क्या है? देखिए इसका मान है two i plus two j minus k. तो इस प्रकार से हम इन सभी मान को पुट कर देंगे। अब यहाँ पर हम इसे सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है तीन गुणे तीन और यहाँ पर लिखा हुआ है तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो ये वैल्यू इस वैल्यू से कैंसिल हो जाएगी और यहाँ पर सिर्फ एक तीन बचेगा और ये तीन इस तीन से कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दस की घात नौ लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात माइनस छः, दस की घात माइनस छः, तो दस की घात नौ गुणे पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह और यहाँ पर गुणे में हम लिख देंगे two i plus two j minus k. अब इसे थोड़ा सा हम और सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें वैल्यू कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगी। देखिए इसका मान हो जाएगा पांच गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे two i plus two j minus k और ये किसका मान हो जाएगा? ये यहाँ पर वेक्टर एफ वन टू का मान हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो वेक्टर एफ वन टू का मान हमें ज्ञात हुआ है यह एक सदिश रूप में प्राप्त हुआ है, यानी इसकी हमें दिशा ज्ञात हुई है। तो अगर हमें इसके परिमाण को ज्ञात करना हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे? तो यहाँ पर हम इसके परिमाण को भी ज्ञात कर सकते हैं, यानी यहाँ पर हम mod of vector F one two की वैल्यू को ज्ञात कर सकते हैं। तो इसका परिमाण कैसे ज्ञात होगा? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पांच गुणे दस की घात माइनस तीन, यह एक अदिश रूप में है, यानी यह एक स्केलर क्वांटिटी है। तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे, यानी पांच गुणे दस की घात माइनस तीन बाहर हो जाएगा और यहाँ पर अंडर रूट में हम लिखेंगे दो का स्क्वायर धन दो का स्क्वायर धन एक। अब इसे हम सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर जब इसे सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा पांच गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे, यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे तो चार धन चार धन एक हो जाएगा और यहाँ पर मान हो जाएगा पांच गुणे दस की घात माइनस तीन गुणे तीन हो जाएगा। देखिए इसे चार चार आठ एक नौ, नौ को जब हम बाहर लाएंगे तो तीन मान हो जाएगा और यह हो जाएगा वेक्टर F12 का परिमाण। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे लिखेंगे पंद्रह गुणे दस की घात माइनस तीन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर चेंज कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखिए हम एक के बाद दशमलव लगा देंगे। तो जब यहाँ पर हम एक के बाद दशमलव लगाएंगे तो यहाँ से मान प्राप्त हो जाएगा एक दशमलव पांच गुणे दस की घात माइनस दो। और ये किसकी वैल्यू है, ये यहाँ पर वेक्टर एफ वन टू की वैल्यू है। और वेक्टर एफ वन टू क्या है, यहाँ पर पहले आवेश पर लगने वाला बल, और बल का मात्रक क्या होता है, तो देखिए बल का मात्रक न्यूटन होता है। तो यहाँ पर हम मात्रक लिखना नहीं भूलेंगे, अन्यथा हमारा प्रश्न गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये जो पहला आवेश है, इस पहले आवेश पर दूसरे आवेश के कारण जो बल लग रहा है, यानी वेक्टर एफ वन टू की वैल्यू ज्ञात हो गई और इसकी वैल्यू हो जाएगी one point five into ten raise power minus two newton. ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो दूसरा आवेश है यानी क्यू टू आवेश है, इस क्यू टू आवेश पर पहले आवेश यानी क्यू वन आवेश के कारण बल लग रहा है और ये जो बल है इसकी वैल्यू हो जाएगी वेक्टर एफ टू वन। तो अब यहाँ पर हम वेक्टर एफ टू वन की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर हम वेक्टर एफ टू वन का मान कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए यहाँ पर जो वेक्टर एफ टू वन की वैल्यू हो जाएगी वह वेक्टर एफ वन टू के बराबर होगी, लेकिन यहाँ पर इसकी दिशा विपरीत है। देखिए यहाँ पर वेक्टर एफ वन टू इस दिशा में लग रहा है, लेकिन जो वेक्टर एफ टू वन लग रहा है वह कुछ इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो दिशा विपरीत है। तो यहाँ पर वेक्टर एफ टू वन की जो वैल्यू होगी उसका मान ऋणात्मक में आएगा, लेकिन इसका मान एफ वन टू के बराबर ही होगा। तो यहाँ से जो वेक्टर एफ टू वन की वैल्यू हो जाएगी इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस वेक्टर एफ वन टू के। अब यहाँ पर हम वेक्टर एफ वन टू की वैल्यू को पुट कर देंगे, तो यहाँ से मान प्राप्त होगा minus one point five into ten raise power minus two newton. तो इस प्रकार से यहाँ पर वेक्टर एफ टू वन की वैल्यू प्राप्त हो गई और इसकी वैल्यू हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि यहाँ पर वेक्टर एफ टू वन की वैल्यू ऋणात्मक में क्यों आई है, निगेटिव में इसका मान क्यों प्राप्त हुआ है। तो देखिए आपने न्यूटन के तृतीय नियम को जरूर पढ़ा होगा, और न्यूटन का तृतीय नियम क्या होता है, देखिए न्यूटन का जो तृतीय नियम होता है वह क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है। तो इस नियम के अनुसार एक बल एक डायरेक्शन में लगती है और दूसरा बल दूसरे डायरेक्शन में लगता है, लेकिन यहाँ पर जो दोनों बल लगेंगे इन दोनों बल के परिमाण आपस में समान होंगे, लेकिन दिशाएं विपरीत होंगी। और जब दिशाएं विपरीत होंगी तो एक बल धनात्मक होगा और दूसरा बल ऋणात्मक हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो एक बल हुआ है वह धनात्मक है और जो दूसरा बल है वह ऋणात्मक में प्राप्त होगा, लेकिन यहाँ पर इनके मान समान प्राप्त होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने दोनों आवेशों पर लगने वाले बल को कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि 80 मिलीग्राम तथा दो गुणे दस की घात माइनस आठ कूलाम आवेश का एक लोलक का गोलक बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम या वोल्ट प्रति मीटर के एक समान क्षैतिज विद्युत क्षेत्र में ऊर्ध्वाधर से एक निश्चित कोण पर स्थित है। लोलक के धागे में तनाव तथा इसके द्वारा ऊर्ध्वाधर से बनाए गए कोण को ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि हमारे पास एक लोलक है, लोलक मतलब पेंडुलम है, जो किसी धागे से बंधा हुआ है और एक निश्चित बिंदु से फिक्स किया गया है।
और ये जो लोलक है, यह एक निश्चित बिंदु के इधर उधर गति कर रहा है। अब यहाँ पर इस धागे में जो पिंड बंधा हुआ है, यानी जो गोलक है, इसका जो द्रव्यमान है, इसका मान दिया गया है 80 मिलीग्राम। तो यहाँ पर हम इसके द्रव्यमान को लिख देंगे। अब इसका द्रव्यमान मिलीग्राम में दिया है तो इसे हम परिवर्तित करेंगे और किलोग्राम में लिखेंगे। तो किलोग्राम में हम कैसे परिवर्तित करेंगे? यहाँ पर हमें 10 लाख से भाग देना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये किलोग्राम में परिवर्तित हो जाएगा। अब इसे हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहाँ पर एक शून्य से एक शून्य कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर m का मान हो जाएगा आठ गुणे दस की घात माइनस पांच किलोग्राम। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो लोलक है, यानी जो पिंड है, जो धागे में बंधा हुआ है, इसका द्रव्यमान हो जाएगा आठ गुणे दस की घात माइनस पांच किलोग्राम। अब यहाँ पर प्रश्न में ये कह रहा है कि इस पिंड पर कुछ आवेश भी है, जिसका मान है Q is equal to दो गुणे दस की घात माइनस एट कूलाम। तो यहाँ पर इसका आवेश हो गया। और ये जो पिंड है, यह एक समान क्षैतिज विद्युत क्षेत्र में स्थित है। तो यहाँ पर हम विद्युत क्षेत्र के मान की भी गणना कर लेंगे। तो जो विद्युत क्षेत्र है, इसका मान है बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम या वोल्ट प्रति मीटर भी दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मात्रक न्यूटन प्रति कूलाम भी होता है और वोल्ट प्रति मीटर भी होता है, जिसके बारे में हम अगले चैप्टर में विस्तार पूर्वक समझेंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर इसके मात्रक को न्यूटन प्रति कूलाम ही लिख लेंगे। तो यहाँ पर जो लोलक है वह बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम के क्षैतिज विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपने लोलक को एक धागे से बांध करके लटका दिया है, तो इसके भार के कारण एक गुरुत्वीय बल कार्य करेगा, जिसका मान हो जाएगा F is equal to M into G, जो पृथ्वी की ओर कार्य करेगा, यानी नीचे की दिशा की ओर कार्य करेगा। और यहाँ पर इस लोलक में एक टेंशन फोर्स अप्लाई होगा, यानी तनाव कार्य करेगा, जो तनाव इस दिशा में कार्य करेगा। अब यहाँ पर जो तनाव कार्य कर रहा है, यह ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर कार्य कर रहा है। देखिए यहाँ पर थीटा कोण बन रहा है और इसी थीटा कोण पर तनाव कार्य कर रहा है। तो यहाँ पर जो तनाव कार्य कर रहा है, इसके दो घटक प्राप्त होंगे। एक तो यहाँ पर ऊर्ध्वाधर दिशा में घटक प्राप्त होगा, तो यहाँ पर एक ऊर्ध्वाधर घटक हो जाएगा, और दूसरा यहाँ पर क्षैतिज घटक प्राप्त होगा। तो यहाँ पर तनाव के दो घटक प्राप्त हो जाएंगे। अब जो ऊर्ध्वाधर घटक प्राप्त होगा, इसे हम लिखेंगे टी कॉस थीटा। ठीक इसी प्रकार से जो क्षैतिज घटक प्राप्त होगा, इसे हम लिखेंगे टी साइन थीटा। तो यहाँ पर तनाव के दो घटक प्राप्त हो जाएंगे, एक हो जाएगा टी कॉस थीटा जो ऊर्ध्वाधर दिशा में लगेगा, और दूसरा क्षैतिज घटक प्राप्त होगा जिसे हम लिखेंगे टी साइन थीटा। अब यहाँ पर कह रहा है कि जो लोलक है यह एक समान क्षैतिज विद्युत क्षेत्र में स्थित है, तो यहाँ पर हम विद्युत क्षेत्र को भी लिख देंगे। तो जो विद्युत क्षेत्र की दिशा हो जाएगी वह कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी। तो यहाँ पर हम विद्युत क्षेत्र की दिशा को लिख देंगे।
अब आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि हमने विद्युत क्षेत्र को इस दिशा में क्यों लिखा, इस दिशा में क्यों नहीं लिखा था? तो देखिए, जब लोलक इस दिशा में जाता तो इस दिशा में विद्युत क्षेत्र कार्य करता, लेकिन फ़िलहाल लोलक इसी दिशा में है तो जो विद्युत क्षेत्र होगा वह इसी दिशा में कार्य करेगा। इस कारण से हमने विद्युत क्षेत्र को इसी दिशा में लिख दिया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो लोलक आपने लिया है, इसकी कोई ना कोई साम्य अवस्था होगी। तो साम्य अवस्था में टी कॉस थीटा का मान F बराबर m इंटू जी के मान के बराबर होगा। तो साम्य अवस्था में जब होगा तो इन दोनों का मान बराबर होगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे T cos theta is equal to m into g और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर एक। ठीक इसी प्रकार से साम्य अवस्था में यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र के कारण बल कार्य करेगा, देखिए विद्युत क्षेत्र के कारण जो बल कार्य करता है इसे लिखते हैं हम F is equal to Q into E. तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र के कारण जो बल कार्य करेगा इसका मान T साइन थीटा के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम वैल्यू लिखेंगे T sine theta is equal to Q into E और इसे हम लिख देंगे समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर हमें दो समीकरण प्राप्त हुए हैं, तो यहाँ पर हम दूसरे समीकरण को पहले समीकरण से भाग दे देंगे, यानी यहाँ पर हम t साइन थीटा को t कॉस थीटा से भाग दे देंगे और बराबर के इधर हम q अपॉन ई में m इंटू जी से भाग दे देंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम इसे हल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से t का मान t के मान से कैंसिल हो जाएगा और साइन अपॉन कॉस का मान हो जाएगा tan के टर्म में आ जाएगा। तो यहाँ पर tan थीटा का मान हो जाएगा q into E upon m into g. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम सभी मान को इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो जब हम इस फार्मूले में सभी मान को पुट कर देंगे तो यहाँ से हमें tan थीटा की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए यहाँ पर q की वैल्यू पुट करनी है और q का मान दिया हुआ है दो गुणे दस की घात माइनस आठ कूलाम और यहाँ पर E की वैल्यू पुट करेंगे तो E का मान दिया हुआ है बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम, तो यहाँ पर हम बीस हजार लिख देंगे और बटे में m दिया हुआ है। M क्या है? M यहाँ पर लोलक का द्रव्यमान है और इसका मान है आठ गुणे दस की घात माइनस पांच किलोग्राम और G दिया हुआ है, G का मान कितना होता है? इसका मान होता है नाइन पॉइंट एट। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से tan थीटा की वैल्यू हो जाएगी tan theta is equal to, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात माइनस आठ, तो यहाँ पर लिखेंगे दस की घात माइनस आठ गुणे दो गुणे दस की घात चार। देखिए यहाँ पर हम इसे लिख देंगे दो गुणे दस की घात चार और बटे में हम लिखेंगे चार गुणे दस की घात माइनस पांच गुणे नौ दशमलव आठ। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये दो से चार कैंसिल हो जाएगा और इसका मान हो जाएगा दो। अब यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात माइनस आठ, दस की घात चार, इसका मतलब होता है दस की घात माइनस चार और बटे में हम दो गुणे नौ दशमलव आठ लिख देंगे।
और यहाँ पर दस की घात माइनस पाँच को अंश में लेकर के जाएँगे तो इसका मान हो जाएगा दस की घात प्लस पाँच। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा दस। देखिए दस की घात माइनस चार और दस की घात पाँच, इसका मान हो जाएगा दस। और बटे में हम लिख देंगे उन्नीस दशमलव छह। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमें मान प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे दस बटे उन्नीस दशमलव छह, तो इसका मान हो जाएगा zero point five one zero nine two. और ये किसका मान हो जाएगा? ये tan थीटा का मान हो जाएगा। तो यहाँ से थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी? देखिए थीटा का मान हो जाएगा tan inverse zero point five one zero nine two. तो यहाँ से हमें थीटा की वैल्यू मिल जाएगी। अब tan inverse zero point five one nine two का मान कितना होगा? तो यहाँ से देखिए थीटा की वैल्यू हो जाएगी सत्ताईस दशमलव जीरो दो अंश। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने थीटा की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। यानी कहने का मतलब ये है कि जो डोरी है यह ऊर्ध्वाधर के साथ थीटा कोण पर स्थित है और इसी डोरी में तनाव कार्य कर रहा है, यानी टेंशन फोर्स अप्लाई हो रहा है। और यहाँ पर जो थीटा का मान है इसका मान हो जाएगा थीटा इज इक्वल टू सत्ताईस दशमलव जीरो दो अंश। तो यहाँ पर हमने थीटा की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर हमें डोरी में तनाव को भी कैलकुलेट करना है, यानी टी की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तो टी का मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए यहाँ पर हमारे पास दो समीकरण है और किसी एक समीकरण की सहायता से हम टी का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम दूसरे समीकरण की सहायता लेंगे और यहीं से हम टी की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। तो टी का मान क्या होगा? देखिए दूसरे समीकरण के अनुसार टी की वैल्यू हो जाएगी Q into E upon sine theta. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे तो यहाँ से हमें टी की वैल्यू मिल जाएगी। तो चलिए अब हम टी के मान को कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ से देखिए Q का मान क्या होगा? Q का मान यहाँ पर दिया हुआ है दो गुणे दस की घात माइनस आठ कूलाम। E का मान क्या है? तो देखिए यहाँ पर E का मान है बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बीस हजार न्यूटन प्रति कूलाम और बटे में हम साइन थीटा की वैल्यू लिखेंगे और थीटा का मान दिया हुआ है सत्ताईस दशमलव जीरो दो अंश। तो यहाँ से हम मान लिखेंगे साइन सत्ताईस दशमलव जीरो दो अंश। अब इसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ से देखिए जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से मान प्राप्त होगा दो गुणे दस की घात माइनस आठ गुणे दो गुणे दस की घात चार। देखिए यहाँ पर इसे परिवर्तित कर देंगे और यहाँ पर मान प्राप्त होगा दो गुणे दस की घात चार और बटे में हम लिखेंगे सत्ताईस दशमलव जीरो दो अंश। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें टी की वैल्यू मिल जाएगी। तो यहाँ पर जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मान प्राप्त होगा, देखिए दो गुणे दो, इसका मान चार हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात माइनस आठ और दस की घात चार, तो यहाँ पर मान प्राप्त होगा दस की घात माइनस चार और बटे में सत्ताईस दशमलव दो अंश लिखा हुआ है।
अब यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे तो जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से t की वैल्यू मिल जाएगी आठ दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस चार। और यहाँ पर T क्या है? T यहाँ पर तनाव है, यानी टेंशन है, और टेंशन एक बल होता है और बल का मात्रक न्यूटन होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने थीटा एंगल को भी ज्ञात कर लिया और कार्य करने वाले तनाव बल को भी ज्ञात कर लिया। चलिए अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करते हैं। और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि यदि पाँच सेंटीमीटर भुजा के किसी वर्ग के केंद्र से ठीक दो मिलीमीटर ऊपर सौ नैनो कूलाम का एक बिंदु आवेश चित्रानुसार रखा जाए तो वर्ग से गुजरने वाले फ्लक्स के परिमाण की गणना कीजिए। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर हमें एक वर्ग की सतह दी गई है, वर्ग का एक पृष्ठ दिया गया है। इस वर्ग के जो पृष्ठ है, इसकी जो भुजाएँ हैं, इसका मान है पाँच सेंटीमीटर, यानी प्रत्येक भुजा का मान पाँच सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि वर्ग के केंद्र से दो मिलीमीटर ऊपर यहाँ पर कोई बिंदु आवेश है। देखिए यहाँ पर इसका केंद्र मान लेंगे और इससे दो मिलीमीटर ऊपर यहाँ पर एक बिंदु आवेश है। अब इस बिंदु आवेश के कारण यहाँ से गुजरने वाले फ्लक्स की गणना करनी है, यानी हमें ये ज्ञात करना है कि यह जो वर्ग की सतह है, इस सतह से गुजरने वाले फ्लक्स का मान क्या होगा, वैद्युत फ्लक्स के मान की हमें गणना करनी है। अब यहाँ पर आप कल्पना कीजिए कि यहाँ पर जो वर्ग है, अगर इसके द्वारा हम किसी बंद पृष्ठ का निर्माण करें तो यहाँ पर कौन सा पृष्ठ निर्मित होगा? तो अगर यहाँ पर हम किसी बंद पृष्ठ का निर्माण करेंगे तो यहाँ पर एक घनाकार पृष्ठ निर्मित हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से। यानी यहाँ पर हमने एक वर्ग लिया और अगर हम इसके द्वारा किसी बंद पृष्ठ का निर्माण करना चाहेंगे तो यहाँ पर एक घनाकार पृष्ठ निर्मित होगा और ये जो घनाकार पृष्ठ होगा यह एक बंद पृष्ठ होगा। अब यहाँ पर अगर हमारे पास बंद पृष्ठ होता तो बंद पृष्ठ से होकर गुजरने वाले फ्लक्स का मान क्या होता? तो देखिए गॉस के नियम के अनुसार जो फ्लक्स का मान होता है इसकी वैल्यू होती है phi is equal to Q upon epsilon zero, जहाँ Q क्या है? Q यहाँ पर इस पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश है और एप्सिलॉन जीरो यहाँ पर निर्वात की विद्युतशीलता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपने बंद पृष्ठ निर्मित किया है यह एक घनाकार बंद पृष्ठ है और आपको मालूम है कि घन की छह फलक होते हैं, यानी यहाँ पर छह सतहें होती हैं या छह फलक होती हैं। तो यहाँ पर छह सतहों से या छह फलक से होकर गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स है इसकी वैल्यू हो जाएगी Q अपॉन एप्सिलॉन जीरो, यानी छह सतह से गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा इसका मान हो जाएगा Q अपॉन एप्सिलॉन जीरो। तो किसी एक फलक से या किसी एक सतह से होकर गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा इसका मान क्या होगा? तो यहाँ पर हम छह से भाग दे देंगे तो यहाँ पर इसका मान हो जाएगा एक बटे छह गुणे Q अपॉन एप्सिलॉन जीरो। अब यहाँ पर हम सभी मान को पुट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर Q की वैल्यू क्या होगी? देखिए Q का मान है 100 नैनो कूलाम, तो यहाँ पर हम Q की वैल्यू को लिख देंगे 100 नैनो कूलाम। अब नैनो कूलाम को हम कूलाम में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ पर इसे कैसे लिखेंगे? देखिए यहाँ पर लिखेंगे 100 गुणे दस की घात माइनस नौ कूलाम।
अब यहाँ पर इसे लिखेंगे Q is equal to दस की घात माइनस सात कूलाम। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एप्सिलॉन ज़ीरो लिखा हुआ है तो एप्सिलॉन ज़ीरो की वैल्यू क्या होगी? तो देखिए इसका मान हो जाएगा आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस की घात माइनस बारह। और इसका मात्रक क्या होता है? तो इसका मात्रक होता है कूलाम स्क्वायर बटे न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर ये जो दोनों मान प्राप्त हुए हैं, इन दोनों मान को हम इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो यहाँ से हमें वैल्यू कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगी। देखिए यहाँ से जो फ्लक्स होगा फाई, यानी जो ये सतह होगी, इस सतह से गुजरने वाला जो फ्लक्स होगा, इसका मान हो जाएगा एक बटे छह गुणे क्यू का मान क्या है? तो क्यू का मान यहाँ पे दिया हुआ है दस की घात माइनस सात, और यहाँ पर एप्सिलॉन ज़ीरो की वैल्यू क्या होगी? तो इसकी वैल्यू होगी eight point eight five into ten raise power minus twelve. अब यहाँ पर हम इसी को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक बटे छह ऐसे उतार देंगे और one upon eight point eight five को भी ऐसे ही हम उतार देंगे। यहाँ पर अंश में लिखा हुआ है दस की घात माइनस सात और हर में लिखा हुआ है दस की घात माइनस बारह। तो इसे जब हम अंश में लेकर के जाएँगे तो इसका मान हो जाएगा दस की घात प्लस बारह। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हम छह का गुणा आठ दशमलव आठ पांच में करेंगे तो इसका मान कितना होगा? इसका मान हो जाएगा तिरपन दशमलव एक। और यहाँ पर कितना होगा? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दस की घात माइनस सात और दस की घात प्लस बारह, इन दोनों का गुणा किया गया है, तो इसका मान हो जाएगा दस की घात प्लस पांच। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमें मान प्राप्त होगा एक दशमलव आठ आठ गुणे दस की घात तीन। और यहाँ पर हमने किसका मान ज्ञात किया है? यहाँ पर हमने फाई ई का मान ज्ञात किया है, यानी किसी एक पृष्ठ से होकर गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स के मान को कैलकुलेट किया है और इसे हम फाई ई से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर फाई ई का मात्रक क्या होगा? देखिए फाई ई का मात्रक हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ से हमने ये ज्ञात कर लिया कि किसी एक पृष्ठ से होकर गुजरने वाले फ्लक्स का मान क्या होगा, यानी यहाँ पर ये जो वर्गाकार सतह दी हुई है, इस वर्गाकार सतह से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स का मान होगा phi E is equal to एक दशमलव आठ आठ गुणे दस की घात तीन न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। ठीक इसी प्रकार से अगर यहाँ पर हमारे पास कोई और बंद पृष्ठ होता, जिसे मान लेते हैं कोई गोला होता, कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पर इस गोले को हमने दो भागों में काट दिया है, यानी दो भागों में बांट दिया है। अब यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि किसी एक भाग से गुजरने वाले फ्लक्स के मान की गणना कीजिए, यानी किसी एक भाग से कितना वैद्युत फ्लक्स गुजरेगा, इसके मान की हमें गणना करनी हो तो हम कैसे करेंगे? तो देखिए यहाँ पर संपूर्ण गोले से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स का मान कितना होता, यानी अगर यहाँ पर गोला संपूर्ण होता, यानी गोला अगर यहाँ पर काटा ना गया होता, तो इस संपूर्ण गोले से गुजरने वाले फ्लक्स का मान कितना होता? तो देखिए यहाँ पर संपूर्ण गोले से गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा, इसका मान हो जाएगा phi E is equal to Q upon epsilon zero.
लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया है, गोले को हमने दो भागों में विभाजित कर दिया है, बीच से काट दिया है। अब यहाँ पर मैं आपसे पूछूं कि किसी एक भाग से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा, तो यहाँ पर गोले को हमने कितने भागों में बांटा है, गोले को हमने दो भागों में बांट दिया है। तो यहाँ पर जो संपूर्ण फ्लक्स होगा इसमें हम दो से भाग दे देंगे, यानी यहाँ पर किसी एक भाग से गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा इसका मान हो जाएगा phi E is equal to एक बटे दो क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। तो अगर परीक्षा में कुछ इस प्रकार से भी प्रश्न आ जाए तो आपको ऐसे हल कर लेना है, यानी आप यहाँ पर सबसे पहले ये ज्ञात करिए कि संपूर्ण पृष्ठ से गुजरने वाले फ्लक्स का मान कितना है। अब यहाँ पर पृष्ठ को कितने भागों में बांटा गया है, जैसे यहाँ पर हमने पृष्ठ को दो भागों में बांट दिया है तो यहाँ पर संपूर्ण फ्लक्स में हमने दो से भाग दे दिया। अगर पृष्ठ को तीन भागों में बांटा गया होता तो यहाँ पर हम तीन से भाग दे देते। तो इस प्रकार के प्रश्न को हम ऐसे हल करेंगे। चलिए अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करते हैं। और यहाँ पर इस प्रश्न में दिया गया है कि 16 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन का आधार प्लस एक्स अक्ष पर है। अब यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि एक्स अक्ष के अनुदिश विद्युत क्षेत्र का मान 500 अंडर रूट एक्स द्वारा व्यक्त किया जाता है, जबकि जेड एवं वाई अक्ष के अनुदिश घटक का मान शून्य है, यानी जेड अक्ष पर और वाई अक्ष पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य है। यदि घन का बायां फलक 16 कामा जीरो कामा जीरो सेंटीमीटर पर हो तो घन से गुजरने वाला फ्लक्स तथा घन के अंदर आवेश कितना होगा। अब यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि हमारे पास कोई घन है, इस घन की जो भुजा है, इस भुजा की जो लंबाई है उसका मान 16 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर ये जो घन का आधार है यह एक्स अक्ष पर है, देखिए एक्स अक्ष इधर है और घन का आधार इसी एक्स पर, एक्स अक्ष पर है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमसे ये कहा जा रहा है कि अगर इस मूल बिंदु से हम इस बाएं फलक को देखें तो मूल बिंदु से बाएं फलक की जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा 16 सेंटीमीटर। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर ये दायां फलक है और दाएं फलक को अगर हम मूल बिंदु से देखें तो इसका मान 32 सेंटीमीटर हो जाएगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक 16 हो जाएगा और यहाँ से यहाँ तक 32 हो जाएगा। तो मूल बिंदु से बायां फलक 16 सेंटीमीटर और मूल बिंदु से दाहिना फलक 32 सेंटीमीटर हो जाएगा। अब यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जो विद्युत क्षेत्र की दिशा है वह एक्स अक्ष की दिशा में है। देखिए ये एक्स अक्ष है और इसी एक्स अक्ष की दिशा में विद्युत क्षेत्र की दिशा है, विद्युत क्षेत्र का मान है, जबकि वाई अक्ष पर और जेड अक्ष पर विद्युत क्षेत्र का मान शून्य है। अब यहाँ पर देखिए विद्युत क्षेत्र का मान हम ज्ञात कैसे करेंगे, तो विद्युत क्षेत्र की वैल्यू दी हुई है 500 अंडर रूट एक्स। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान दूरी के साथ परिवर्तित हो रहा है। देखिए 500 अंडर रूट एक्स यहाँ पर वेरिएबल दिया हुआ है, यानी एक चर लगाया हुआ है, और चर का मतलब ये होता है कि दूरी के साथ विद्युत क्षेत्र का मान परिवर्तित हो जा रहा है। जैसे अगर मान लेते हैं यहाँ पर हो तो विद्युत क्षेत्र का मान कुछ होगा, लेकिन जैसे यहाँ पर आएंगे तो विद्युत क्षेत्र का मान परिवर्तित हो जाएगा। लेकिन अगर हम बाएं फलक पर आ जाएंगे तो विद्युत क्षेत्र का मान एकदम से परिवर्तित हो जाएगा, और अगर दाएं फलक पर आएंगे तो विद्युत क्षेत्र का मान और परिवर्तित हो जाएगा। तो यहाँ पर इस फार्मूले का मतलब यही है कि जैसे जैसे हम एक्स अक्ष की तरफ बढ़ेंगे विद्युत क्षेत्र का मान परिवर्तित होता रहेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बाएं फलक के लिए विद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात करेंगे।
अब यहाँ पर देखिए, बाएँ फलक के लिए हमें विद्युत क्षेत्र का मान ज्ञात करना है तो इसे हम E1 से व्यक्त कर देंगे। अब E1 का मान कैसे हम ज्ञात करेंगे? तो E1 की वैल्यू को हम इसी फार्मूले की सहायता से कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर फार्मूला क्या है? फार्मूला दिया हुआ है 500 अंडर रूट एक्स। अब यहाँ पर अंडर रूट एक्स की वैल्यू क्या होगी? तो देखिए, मूल बिंदु से बाएँ फलक की जो दूरी है, इसका मान है 16 सेंटीमीटर। अब अंडर रूट एक्स में हम 16 सेंटीमीटर की वैल्यू को लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर हम 16 सेंटीमीटर नहीं लिखेंगे, इसे हम मीटर में परिवर्तित करेंगे। तो जब हम 16 सेंटीमीटर को मीटर में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ पर हमें 100 से भाग देना पड़ेगा, तब यह मीटर में परिवर्तित होगा। तो इसका मान कितना आएगा? इसका मान आएगा 16 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर। अब यहाँ पर इस वैल्यू को हम अंडर रूट में पुट करेंगे, तो यहाँ से E1 की वैल्यू हो जाएगी E1 is equal to पाँच सौ अंडर रूट एक्स की जगह हम लिखेंगे 16 गुणे दस की घात माइनस दो। अब यहाँ पर इसे हम अंडर रूट से बाहर लाएँगे तो मान हमें कुछ इस प्रकार से प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर हो जाएगा 500, 16 को बाहर लाएँगे तो इसका मान हो जाएगा चार, और अंडर रूट दस की घात माइनस टू को बाहर लाएँगे तो यहाँ पर मान हो जाएगा दस की घात माइनस वन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दस की घात माइनस वन और ये जीरो खत्म हो जाएगा, तो यहाँ से 500 का चार में गुणा हो जाएगा तो इसका मान हो जाएगा 200। और यहाँ पर ये किसका मान है? ये हो जाएगा E1 का मान, यानी बाएँ फलक के लिए विद्युत क्षेत्र का मान। और विद्युत क्षेत्र का मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर अब हम दाएँ फलक के लिए विद्युत क्षेत्र के मान को कैलकुलेट करेंगे। तो जब हम दाएँ फलक के लिए विद्युत क्षेत्र के मान को कैलकुलेट करेंगे तो इसे हम E2 से व्यक्त कर देंगे। अब E2 का मान हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो इसे भी इसी फार्मूले की सहायता से कैलकुलेट करेंगे। और फार्मूला दिया हुआ है 500 अंडर रूट एक्स। अब यहाँ पर हम वैल्यू को पुट करेंगे तो यहाँ पर हम अंडर रूट एक्स का मान क्या लिखेंगे? देखिए, दूरी को हम मूल बिंदु से हमेशा नापते हैं, तो मूल बिंदु से अगर हम दाएँ फलक तक आएँगे तो यहाँ पर दूरी क्या हो जाएगी? देखिए, यहाँ पर मूल बिंदु से पहले फलक की दूरी है 16 सेंटीमीटर और पहले फलक से यहाँ पर दूसरे फलक के बीच की दूरी देखिए भुजा 16 सेंटीमीटर है, तो इस, इस फलक से इस फलक के बीच की जो दूरी है इसका मान हो जाएगा 16 सेंटीमीटर। तो मूल बिंदु से दाहिने फलक के बीच की जो दूरी होगी इसका मान हो जाएगा 32 सेंटीमीटर। अब 32 सेंटीमीटर को हम मीटर में बदलेंगे तो इसका मान कितना हो जाएगा? यहाँ पर हमें 100 से भाग देना पड़ेगा, तो यहाँ पर जब 100 से भाग देंगे तो इसका मान हो जाएगा 0.32 मीटर। अब यहाँ पर अंडर रूट एक्स की जगह पर हम लिखेंगे अंडर रूट 0.32 मीटर, तो यहाँ पर मान प्राप्त होगा 500 और अंडर रूट 0.32। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम इसे सॉल्व करेंगे, तो जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा दो सौ बयासी आठ। और ये किसका मान है? ये यहाँ पर E2 का मान है, यानी बाएँ फलक के लिए जो उत्पन्न होने वाला विद्युत क्षेत्र है इसका मान है, और विद्युत क्षेत्र का मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम। अब यहाँ पर आप इस प्रश्न में देखिए, प्रश्न में हमसे ये पूछा जा रहा है कि घन से गुजरने वाले फ्लक्स का मान क्या होगा तथा घन के अंदर कितना आवेश है, इसकी वैल्यू को भी हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि घन से गुजरने वाले फ्लक्स का मान कितना होगा। तो जितने भी फलक दिए हुए हैं सभी फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को हम कैलकुलेट करेंगे, इसकी गणना करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जब हम बाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को कैलकुलेट करेंगे तो इसे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिए, फ्लक्स के लिए फार्मूला होता है phi E is equal to vector E dot vector D A, और इसी फार्मूले की सहायता से हम फ्लक्स की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा इसे चेंज करके भी लिख सकते हैं, E डॉट डी ए को लिख सकते हैं E D A cos theta. अब यहाँ पर इसी फार्मूले में सभी मान को हम पुट करेंगे। अब ई का मान क्या होगा? तो हम बाएँ फलक के लिए फ्लक्स का मान ज्ञात करेंगे, यानी विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात करेंगे। और बाएँ फलक के लिए जो विद्युत क्षेत्र है इसका मान यहाँ पर दिया हुआ है E one is equal to दो सौ न्यूटन प्रति कूलाम। तो यहाँ पर हम ई की जगह पर लिखेंगे 200 न्यूटन प्रति कूलाम। अब यहाँ पर डीए की वैल्यू दी हुई है, डीए दिया हुआ है। डीए क्या है? देखिए डीए यहाँ पर एरिया वेक्टर है, यानी क्षेत्रफल सदिश है। तो सबसे पहले हम क्षेत्रफल सदिश की दिशा को ज्ञात करेंगे। तो क्षेत्रफल सदिश की दिशा किधर होगी? देखिए यहाँ पर बायां फलक है, ये एक पृष्ठ है, तो क्षेत्रफल सदिश की दिशा किधर होगी? देखिए पृष्ठ से बाहर अभिलंबवत होगी, ये पृष्ठ हो गया और इसी से बाहर अभिलंबवत हो जाएगी और ये हो जाएगी डीए की दिशा। तो डीए की दिशा तो हमने ज्ञात कर ली। अब यहाँ पर इसका मान क्या होगा? तो यहाँ पर आपने क्या लिया है? आपने यहाँ पर घन लिया है और घन के जितने भी फलक होंगे यह एक वर्ग की भांति कार्य करेंगे। तो यहाँ पर वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुणे भुजा। अब इसकी प्रत्येक भुजा का मान है 16 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर 16 सेंटीमीटर को हम मीटर में परिवर्तित करेंगे, तो मीटर में परिवर्तित करेंगे तो हमें 100 से भाग देना पड़ेगा, तो इसका मान हो जाएगा 16 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर। तो यहाँ पर एक भुजा का मान हो गया 16 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो बायां फलक दिया हुआ है यह एक वर्गाकार आकृति होती है और वर्ग का क्षेत्रफल कितना होता है? भुजा गुणे भुजा होता है या भुजा स्क्वायर होता है। तो एक भुजा का मान दिया हुआ है 16 गुणे दस की घात माइनस दो मीटर दिया हुआ है। तो यहाँ पर इसका हम वर्ग लिख देंगे तो यहाँ पर हमें डीए का मान ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? 16 गुणे दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू को हमें ज्ञात करना है। तो कॉस थीटा क्या है? देखिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र ई और एरिया वेक्टर डीए इनके बीच में बनने वाले कोण का मान है कॉस थीटा।
अब कॉस थीटा का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर जो क्षेत्रफल सदिश की दिशा है वह कुछ इस डायरेक्शन में है, ये क्षेत्रफल सदिश की दिशा हो गई। ठीक इसी प्रकार से जो विद्युत क्षेत्र की दिशा होगी वह कुछ इस डायरेक्शन में होगी, इस दिशा में विद्युत क्षेत्र कार्य कर रहा है। तो क्षेत्रफल सदिश और विद्युत क्षेत्र दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, इनके बीच में 180 अंश का कोण बन जाएगा, तो थीटा का मान हो जाएगा 180 अंश। तो यहाँ पर कॉस 180 अंश का मान क्या होगा, देखिए कॉस 180 अंश का मान होता है माइनस वन। अब यहाँ पर हम इस वैल्यू को भी लिख देंगे तो कॉस 180 अंश का मान हो जाएगा माइनस वन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे माइनस दो सौ गुणे, यहाँ पर लिखा हुआ है सोलह गुणे दस की घात माइनस दो का वर्ग लिखा हुआ है, तो सोलह का जब हम वर्ग निकालेंगे तो इसका मान हो जाएगा दो सौ छप्पन गुणे, अगर हम यहाँ पर दस की घात माइनस दो का वर्ग निकालेंगे तो इसका मान हो गया दस की घात माइनस चार। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे, तो जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा माइनस फाइव पॉइंट वन टू और इसका मात्रक क्या होगा, इसका मात्रक हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। और ये किसकी वैल्यू है, ये यहाँ पर फाई ई की वैल्यू है, यानी बाएं फलक से कितना फ्लक्स गुजरेगा इसी की वैल्यू है। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो दाहिना फलक है, इस फलक के लिए गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स के मान की हम गणना करेंगे। तो इसकी गणना भी हम इसी फार्मूले से करेंगे, यानी यहाँ पर जो फाई ई की वैल्यू हो जाएगी इसका मान हो जाएगा E D A cos theta, और इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यू को पुट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए, जो दायां फलक है इसके लिए जो विद्युत क्षेत्र का मान है इसका मान है दो सौ बयासी दशमलव आठ न्यूटन प्रति कूलाम। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का मान लिखेंगे दो सौ बयासी दशमलव आठ न्यूटन प्रति कूलाम। अब यहाँ पर डीए का मान क्या होगा, देखिए डीए यहाँ पर क्षेत्रफल सदिश है और क्षेत्रफल सदिश की दिशा किधर होगी, तो यहाँ पर देखिए जो क्षेत्रफल सदिश की दिशा होगी वह सतह से बाहर अभिलंबवत होगी, यानी कुछ इस डायरेक्शन में। देखिए ये दाहिना फलक है और दाहिने फलक से बाहर अभिलंबवत हो जाएगी, तो ये हो जाएगी डीए की दिशा। अब यहाँ पर हम डीए का मान ज्ञात करेंगे तो इसका मान कितना होगा, इसका मान बाएं फलक के बराबर होगा, यानी यहाँ पर भुजा गुणे भुजा का मान लिख देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सोलह गुणे दस की घात माइनस दो का वर्ग, यहाँ पर ये हो जाएगा। अब यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू को हम ज्ञात करेंगे। कॉस थीटा क्या है, विद्युत क्षेत्र ई और क्षेत्रफल सदिश इनके बीच में बनने वाले कोण का मान है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कोण का मान जीरो होगा। जीरो क्यों होगा, देखिए क्षेत्रफल सदिश भी उसी दिशा में है और विद्युत क्षेत्र भी उसी दिशा में है। देखिए ये हो जाएगी विद्युत क्षेत्र की दिशा और ये हो जाएगी क्षेत्रफल सदिश की दिशा, तो दोनों के बीच में जो कोण बन रहा है इसका मान हो जाएगा थीटा बराबर शून्य। अब कॉस शून्य का मान कितना होता है, तो देखिए कॉस शून्य का मान एक होता है। अब यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे, तो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पर इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो इसका मान हो जाएगा दो सौ बयासी दशमलव आठ गुणे सोलह का वर्ग लिखा हुआ है, तो सोलह का वर्ग करेंगे तो यहाँ पर दो सौ छप्पन हो जाएगा।
और यहाँ पर 10 की घात माइनस दो का वर्ग लिखा हुआ है तो इसका मान हो जाएगा 10 की घात माइनस चार। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमें मान प्राप्त हो जाएगा 7.24 और ये किसका मान है? ये यहाँ पर दाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स का मान है। और यहाँ पर इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ पर दाहिने फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर जो ऊपर है, जो ऊपरी फ्लक्स है, इसकी वैल्यू को हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो इसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या होगी? देखिए, यहाँ पर इसके लिए जो फार्मूला होगा, इसका मान हो जाएगा E D A cos theta. लेकिन यहाँ पर इसकी वैल्यू शून्य होगी। अब शून्य क्यों होगी? देखिए, यहाँ पर जो कॉस थीटा है, यह किसके बीच में कोण बन रहा है? विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल सदिश, इनके बीच में कोण बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए, क्षेत्रफल सदिश की जो दिशा होगी वह कुछ इस डायरेक्शन में हो जाएगी और विद्युत क्षेत्र आपका इस डायरेक्शन में यानी एक्स अक्ष की दिशा में है। तो दोनों के बीच कितना अंश का कोण बन रहा है? देखिए, ये हो जाएगी विद्युत क्षेत्र की दिशा और क्षेत्रफल सदिश की दिशा इधर है। तो विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल सदिश के बीच में 90 अंश का कोण बन रहा है और आपको मालूम है कॉस 90 का मान शून्य होता है। तो यहाँ पर इस फलक के लिए अगर आप विद्युत फ्लक्स के मान की गणना करेंगे तो यहाँ पर इसका मान शून्य हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो ये फलक है, यदि आप इस फलक की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, यानी इस फलक से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का मान ज्ञात करेंगे तो इसका मान भी शून्य हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर जो ये फलक दिया हुआ है, सबसे सामने दिया हुआ है, इसकी वैल्यू को अगर आप कैलकुलेट करना चाहेंगे तो इसका मान भी शून्य ही होगा। यानी सिर्फ़ बाएँ फलक के लिए विद्युत फ्लक्स का मान होगा और दाहिने फलक के लिए विद्युत फ्लक्स का मान होगा और बाकी सभी फलक के लिए विद्युत फ्लक्स का मान शून्य हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्षेत्रफल सदिश और विद्युत क्षेत्र दोनों के बीच में जो बनने वाला कोण है, इसका मान हर बार 90 हो जा रहा है तो हर बार विद्युत फ्लक्स का मान शून्य हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें सिर्फ़ दो ही मान प्राप्त हुए, यानी विद्युत फ्लक्स के दो ही मान प्राप्त हुए, एक बाएँ फलक से प्राप्त हुआ और दूसरा दाहिने फलक से प्राप्त हुआ। तो यहाँ से हम ये ज्ञात करेंगे कि संपूर्ण घन से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा। तो इसका मान हम कैसे ज्ञात करेंगे? यहाँ पर हम बाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को और दाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स के मान को जोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम इसी, हमें इसकी वैल्यू पता चल जाएगी। तो यहाँ पर संपूर्ण घन से गुजरने वाले फ्लक्स का मान हो जाएगा। देखिए, यहाँ पर हम इसके चिन्हों को भी लिखना नहीं भूलेंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि दाएँ फलक से गुजरने वाला फ्लक्स कितना होगा। तो इसका मान दिया हुआ है सात दशमलव दो चार न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम और प्लस, देखिए यहाँ पर बाएँ फलक से गुजरने वाले फ्लक्स का मान लिखेंगे। तो इसका मान दिया हुआ है minus five point one two newton metre square प्रति कूलाम। अब यहाँ पर देखिए, इसका मान हो जाएगा सात दशमलव दो चार माइनस फाइव पॉइंट वन टू। अब यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे सॉल्व करेंगे तो चार में से दो घटेगा, दो आ जाएगा। दो में से एक घटेगा तो एक आ जाएगा। सात में से पाँच घटेगा तो दो आ जाएगा। और ये किसकी वैल्यू हो जाएगी? ये हो जाएगी फाई की वैल्यू, यानी संपूर्ण पृष्ठ से, संपूर्ण घन से गुजरने वाले फ्लक्स का मान हो जाएगा।
और इसका मात्रक हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ से हमने ये कैलकुलेट कर लिया कि संपूर्ण घन से गुजरने वाले फ्लक्स की वैल्यू कितनी है। अब यहाँ पर आप इस प्रश्न में देखिए, प्रश्न में ये पूछा जा रहा है कि घन के अंदर कितना आवेश है, तो अभी हमें आवेश की वैल्यू को भी कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम आवेश के मान को गॉस के थ्योरम के अनुसार यानी गॉस के प्रमेय के अनुसार कैलकुलेट करेंगे। और गॉस के प्रमेय के अनुसार आप क्या जानते हैं? गॉस के प्रमेय के अनुसार आप यही जानते हैं कि किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाले जो फ्लक्स का मान होता है, इसका मान उस पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश और निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात के बराबर होता है। अब इसी फार्मूले से हम Q की वैल्यू यानी यहाँ पर ये ज्ञात करेंगे कि इस घन में कितना आवेश है। तो यहाँ पर Q की वैल्यू को हम कैसे ज्ञात करेंगे? देखिए Q के लिए मान हो जाएगा Q is equal to phi into epsilon zero. अब यहाँ पर फाई की वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया है, तो फाई की वैल्यू को यहाँ पर हम पुट करेंगे। तो फाई का मान दिया हुआ है 2.12 और एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है? देखिए इसका मान होता है आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस की घात माइनस बारह। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस टर्म को हम सॉल्व कर देंगे तो यहाँ से Q की वैल्यू हमें मिल जाएगी और Q का मान हो जाएगा एक दशमलव आठ आठ गुणे दस की घात माइनस ग्यारह। तो यहाँ पर हमने किसकी वैल्यू ज्ञात की है? यहाँ पर हमने ये ज्ञात किया है कि इस घन के अंदर कितना आवेश है और आवेश का मात्रक क्या होता है। तो देखिए आवेश का मात्रक कूलाम होता है। तो यहाँ से हम इसके मात्रक को लिखना नहीं भूलेंगे, अन्यथा हमारा प्रश्न यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने ये ज्ञात कर लिया कि घन के अंदर कितने आवेश हैं।